दोस्तों हमारे पास ये होम थिएटर आया है 4.1 home theatre repair होने के लिए। तो इसमें क्या था दोस्तों, सारे वायरिंग इसमें कटी हुई थी, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पर फिलहाल सब चीज़ इसमें वायरिंग कुछ भी नहीं थी। तो दोस्तों हमें इसमें वायरिंग करनी सिर्फ हमारे दोस्तों ये इनपुट की लगी हुई है, यानी कि और आउटपुट की। फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हैं पैनल भी ऐसी यहाँ पर उखड़ा हुआ है और इसमें बोर्ड नया लगाना है क्योंकि इसका बोर्ड जो था वो फूक चुका है, ठीक है दोस्तों। 4.1 है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसमें दोस्तों कुछ कनेक्शन करने हैं और मैं अभी आपको दिखाऊंगा भी कैसे कैसे कनेक्शन किए जाते हैं पैनल ये ट्रांसफार्मर में। और यहाँ पर दोस्तों ये रिबन वायर, ठीक है, रिबन वायर ज़रूरी है कनेक्शन होने के लिए। तो दोस्तों हमारे जो रिबन वायर होते हैं टोटल 10 चाहिए यहाँ पर हमें। अगर एक्स्ट्रा और चाहिए तो हम यहाँ पर ले सकते हैं। फिलहाल हमें वैसे जो ज़्यादा ज़रूरत होती है वैसे 10 की होती है। तो हमें दोस्तों इसे पैनल के लिए हमें यहाँ से इसे डालना होगा अंदर की साइड, ठीक है दोस्तों। अब हमें कैसे कैसे कनेक्शन करने हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखना दोस्तों, तभी अच्छा समझ में आने वाली है। तो फिलहाल दोस्तों मैंने कैमरा सेट किया और कैमरा सेट करने के बाद अब मैं जो बैक साइड है, ठीक है, सबसे पहले बैक साइड के करते हैं, या आप पैनल के ले लीजिए, कैसे भी ले लीजिए। सबसे पहले आपको बस कनेक्शन करने हैं कैसे ना कैसे करके, ठीक है। तो फिलहाल दोस्तों टोटल ये 10 वायर है, तो 10 वायर को यहाँ से हमें पहले कनेक्शन करने हैं। यहाँ पर मैं फ़िलहाल आपको दिखा देता हूँ ट्रांसफार्मर के तो ये 3 वायर है और ये जो है हमारे आउटपुट के लिए है जो इसमें जिग लगी हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारे सबसे पहले होते हैं ये हमारे होते हैं दोस्तों ट्रांसफार्मर के लिए। तो ट्रांसफार्मर के लिए दोस्तों 4 डायोड लगे हुए हैं और यहाँ पर दोस्तों ये पंद्रह जीरो पंद्रह का है। तो फिलहाल दोस्तों हमें यहाँ पर इसके कनेक्शन कुछ इस तरह से करने हैं। तो ठीक से यहाँ पर आप देख लीजिए 3 जिग यहाँ पर अलग ही दे रखी है जो कि दोस्तों यहाँ पर ट्रांसफार्मर के लिए रहती है। पहले दोस्तों बहुत पहले मुश्किल होता था ये कनेक्शन करने कि हम कैसे कर सकते हैं, तो आज के टाइम में जो है बहुत आसान है। तो वो मैं आपको इसमें दिखाना चाहता हूँ इसमें कैसे कैसे कनेक्शन किए जाते हैं। तो सबसे पहले बहुत सिंपल सा तरीका होता है, यहाँ पर तीन तीन तरह की जिग दे रहती है, यानी कि लेफ्ट राइट और बीच वाला ग्राउंड। तो ऐसी दोस्तों इसमें ट्रांसफार्मर दे रखी है। तो इसमें दोस्तों बराबर बराबर वाले साइड है जो बारह बारह भी हो सकती है, पंद्रह पंद्रह भी हो सकती है। पंद्रह ही है क्योंकि इसमें पंद्रह लगता है, और बीच वाली होती है हमारी जीरो यानी कि ग्राउंड। तो फिलहाल दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो ट्रांसफार्मर के कनेक्शन है यहाँ पर हो चुके हैं, ठीक है। अब दोस्तों दूसरे नंबर पे कौन सा करना है मैं भी वो भी आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पर हल्का सा सफा कर लेना है, जिससे कि दोस्तों जो हमारी सोल्डिंग बॉल रहती है, यानी कि जैसे सोल्डिंग कर रहे हैं और हल्की हल्की बॉल बन जाती है सोल्डिंग की, तो वो दोस्तों यहाँ पर हमारी अटकी रह जाती है, तो वो यहाँ पर सफा कर लेनी है। अब दोस्तों हमारे आउटपुट के लिए आउटपुट कैसे समझेंगे यहाँ पर मैं आपको यहाँ पर वो भी दिखाऊंगा आउटपुट के कनेक्शन कैसे करने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जिग को काटना होगा। अगर किसी की होम थिएटर में यहाँ पर जो पीसीबी रहती है उसमें नहीं लिखा हुआ है, उसे कैसे पहचान सकते हैं, तो मैं दोस्तों वही आपको यहाँ पर दिखाऊंगा अभी। सबसे पहले मैं वायर को हल्का सा कट कर लेता हूँ, ठीक है, जिससे कि सोल्डिंग हो सके।
ठीक है, सबसे पहले हमें इसे यहाँ पर हल्का सा कट करना है। ठीक है दोस्तों, छीन लेना है और हल्का सा पेस्ट में लगा के फिर इन्हें वायरिंग कर देनी है, क्योंकि दोस्तों ऐसे करते हो तो बिल्कुल अच्छी तरीके से वायरिंग हो पाती है और बिल्कुल फिनिशिंग के साथ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये दिखाऊंगा अभी। तो फिलहाल आप देख लीजिए, यहाँ पर हमने इसमें सोल्डिंग की और हल्का हल्का सा यहाँ पर अब यहाँ पर हमें लगा देना है। सो ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर जिग दे रखी है, तो जिग से हमें कोई मतलब नहीं है। हमें करना क्या है, यहाँ पर अगर रेजिस्टेंस होती तो जिग पे लगाते, अब रेजिस्टेंस नहीं है तो डायरेक्ट यहाँ पर हम लगा देंगे। तो फिलहाल दोस्तों पीएफ से होकर यहाँ पर लाइन आ रही है। जो पिन नंबर फोर रहती है ये हमारे दोस्तों आउटपुट होती है, चाहे आपकी बीस तीस हो चाहे आपकी बीस पचास हो। वो कैसे पता लगेगी वो आप ट्रैक करके पता कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको वैसे यहाँ पर समझाऊंगा। पिन नंबर फोर जो रहती है वो हमें यहाँ पर ट्रैक करके लगाने होते हैं वायर। तो ये दोस्तों ये आउटपुट के लिए है। तो दो आईसी जो वर्क करती है वो हमारे दोस्तों आउटपुट के लिए वर्क करती है, और जो दो आईसी रहती है वो ब्रिज में होती है, यानी कि बेस के लिए। तो फिलहाल दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर इसे लगा दिया है। ठीक है, कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर लाइन ट्रैक करके मैं आपको दिखा देता हूँ पिन नंबर फोर्थ। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे ऐसे दूसरे वाली है, तो दूसरे वाली आप देख लीजिए। ठीक है, लेफ्ट वाली और राइट वाली, फिर बीच वाला होता है ग्राउंड। ठीक है, तीसरा पॉइंट। अब दोस्तों हमें पैनल के लिए कनेक्शन करना है। अब हमारे पीछे की साइड से कोई मतलब नहीं है, तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, ऑक्स, यानी कि हम इसे अपने फ़ोन से जैसे लीड से बजाते हैं वो हमें यहाँ पर लगा देने हैं। वो कैसे लगाने हैं वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा। ठीक है, तीन वायर लेने हैं और तीनों वायर कहाँ पर लगाने हैं यहाँ पर मैं भी आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ठीक है, तीन वायर ले लिए। तो तीन वायर लेने के बाद हमें क्या करना है, आगे की साइड जो पैनल है उसके में, यानी कि जो ब्लूटूथ कार्ड होता है उसमें ऑक्स लगानी है, क्योंकि हमें फ़ोन से तो देनी है, फ़ोन से हमें उसमें कनेक्शन करने हैं। तो फिलहाल मैं अभी आपको दिखा देता हूँ इसके भी कनेक्शन करके। तो यहाँ पर दोस्तों तीन वायर ये हो गए और अब बचे हमारे कितने, सात वायर और बचे। ठीक है, तो सात वायर को भी मैं, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर फुल जितने वायर लिए सारे यूज होने वाले हैं, एक्स्ट्रा भी हो सकता है कोई। तो फिलहाल यहाँ पर दोस्तों हमें जितने हमें वायर है पहले हम इनके कनेक्शन कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा हो गया, ये बीच वाला ग्राउंड और तीसरा वाला राइट। ठीक है दोस्तों, तीनों वायर यहाँ पर हमारे लग चुके हैं। अब दोस्तों हमारे बचे कितने, सात वायर। अब सात वायर के भी हम यहाँ पर सोल्डिंग कर लेते हैं। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताई थी सेम ऐसी करना है। अब हमें कैसे पता लगेगा कि हमारा कौन सा वायर किस चीज़ के लिए है बोर्ड में।
ठीक है, यहाँ पर पहले हल्की सी सही से सोल्डिंग कर लेते हैं क्योंकि वहाँ पर हमारा प्रिंट जुड़ा हुआ था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमारे जो हमारे ऑक्स के लिए है यहाँ पर हमारे हो चुके हैं। अब दोस्तों ये है हमारे बच्चे कितने, सात वायर। सात वायर के लिए कैसे कैसे कनेक्शन करने हैं वो भी मैं यहाँ पर अभी आपको दिखाता हूँ। ठीक है, सात वायर है। अब हमें सबसे पहले क्या करना होगा, पहले पाँच वोल्ट के लिए ले लेते हैं। ठीक है, सिंपल सी बात है, आपको कार्ड चलाना है तो उसमें पाँच वोल्टेज चाहिए चाहिए। तो हमें दोस्तों पाँच वोल्टेज के लिए जिग दे रखी है। अब हमें कैसे पता लगेगी पाँच वोल्टेज कौन सी है, आप यहाँ पर जो अठहत्तर जीरो पाँच लगी होती है बोर्ड में उसके आउटपुट होती है पाँच वोल्टेज। अठहत्तर जीरो पाँच क्या होता है, अठहत्तर जीरो पाँच होती है हमारी रेगुलेटर आईसी। ठीक है, जैसे कि हमारी आईसी रहती है बीस तीस, ऐसी हमारी अठहत्तर जीरो पाँच होती है। तो वो इनपुट लेती है बारह से पंद्रह वोल्टेज और आउटपुट देती है हमारी पाँच वोल्टेज। ठीक है, इनपुट का आपको पता चल गया, बारह वोल्ट लेती है बारह से पंद्रह, और जो पाँच वोल्टेज देती है वो आउटपुट देती है। तो हमें क्या लेना है, पाँच वोल्टेज आउटपुट लेनी है। आउटपुट क्यों, क्योंकि हमें दोस्तों कार्ड चलाना है आगे की साइड का, जिससे हमारा ब्लूटूथ चलता है। ठीक है दोस्तों, मैं आपको वो भी दिखाता हूँ अभी यहाँ पर लगा के। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पर पहले हल्के हल्के से वायर छील लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें सोल्डरिंग करने में आसानी हो जाएगी बाद में। तो फिलहाल दोस्तों आप देख सकते हैं टोटल सात वायर है मेरे पास। अब सात वायर में दो वायर तो हमारे किसके लग गए, आउटपुट के लिए लग गए पाँच वोल्टेज के लिए। फिर हमारे जो बचे को कितने वायर, हमारे सात थे, तो हमारे बचे कितने, पाँच। ठीक है, तो ऐसी हमें पाँच वायर को उसे देख लेना है किस चीज़ में लगाना है। एक तो हमारी बचेगी अभी बेस के लिए, फिर दूसरी बचेगी हमारे लिए यानी कि बेस के आउटपुट, बेस के में भी दो वायर चाहिए। ठीक है दोस्तों, वो भी मैं अभी आपको पूरा फाइनली दिखाने वाला हूँ कौन सा वायर कहाँ पर लगाना है। ठीक है, इस वजह से थोड़ी वीडियो लंबी रहने वाली है और स्किप मत कीजिएगा। आप यहाँ पर दोस्तों समझ सकते हैं जैसे जैसे मैंने आपको दिखा रहा हूँ भी हूँ, और फिलहाल मैं यहाँ पर पूरा दिखाने की कोशिश करूँगा जैसे भी यहाँ पर कनेक्शन करने हैं। ठीक है, बस आपको कलर कोड से पहचानना है। कलर कोड कैसे, जो सा कलर आपने बोर्ड में लगाया है आपको वहीं पैनल में लगाना है। तो बस सिंपल सा तरीका है, यहाँ पर आपको कलर देख लेना है, कलर कौन सा है। अब दोस्तों हमारे तीन जिग क्या है, ये जोन सी मैं अब यहाँ पर लगा रहा हूँ, ये तीन जिग है दोस्तों हमारी वॉल्यूम के लिए। कौन सी वॉल्यूम, जो हमारी मेन वॉल्यूम रहती है। तो मेन वॉल्यूम मैंने अभी आपको पहले भी कई वीडियो बना रखी है, छः पिन की होती है और एक वॉल्यूम होती है आगे पीछे जो तीन तीन पिन रहती है, यानी कि तीन तीन टर्मिनल, और एक वॉल्यूम रहती है छः वाली जो सी हमारी इंटेक्स में डलती है। ठीक है, टोटली एक ही उसमें छः पिनें रहती है। ठीक है, एक ही रैक में।
रो में। तो एक ही रो में जो छः पिन वाली वॉल्यूम होती है वो हमने पैनल में लगा रखी है। तो अभी मैं फाइनली आपका डाउट भी क्लियर कर दूंगा कौन से वाली वॉल्यूम है। तो कोई सी भी वॉल्यूम हो आपको ऐसी कनेक्शन करने हैं जैसे मैं भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों, चाहे आपकी कोई सी भी वॉल्यूम हो सकती है। तो फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ये जो बीच वाला होता है हमारा, मैंने ग्रीन में जो लिया है वो ग्राउंड लिया है, ठीक है, उसका कलर कोड के हिसाब से। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फोर पॉइंट वन वाला होम थिएटर है और अब हमें दोस्तों ये लगाना है पाँच वोल्टेज के लिए। तो पाँच वोल्टेज के लिए मैंने आपको बताया था एक ग्राउंड होता है और आउटपुट लिया होता है हमारा पाँच वोल्टेज। तो ये वाला तो हमारा आउटपुट है, वो इनपुट है, यहाँ पर देख सकते हैं ये जो हमारा इनपुट है, ठीक है। और यहाँ पर हमें ग्राउंड पहचानना है, ग्राउंड कौन सा है, यहाँ पर आप कैपेसिटर के माइनस से ग्राउंड ले सकते हैं। तो कैपेसिटर का माइनस हो गया ग्राउंड, और जो आउटपुट है अठहत्तर जीरो पाँच की वो पाँच वोल्टेज है, ठीक है। तो आउटपुट क्या है, तीसरी पिन है। तो तीसरी पिन पर हमने क्या लगाना है, हमने कलर कोड के हिसाब से वायर लगाना है। तो हमने जो ग्राउंड लिया है वो हमने दोस्तों ब्राउन लिया है, ठीक है, ग्राउंड के लिए हमने ब्राउन वायर लिया है। और जो ब्लैक लेंगे वो हम दोस्तों आउटपुट के लिए पाँच वोल्टेज के लिए ब्लैक वायर लेंगे, ठीक है। तो फिलहाल आप देख सकते हैं ब्राउन वायर यहाँ पर हमारा कनेक्ट हो चुका है, ठीक है दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर फिलहाल। अब हमें ऐसी कौन सा लगाना है, पाँच वोल्टेज वाला वायर लगाना है, ठीक है। फिलहाल आप देख सकते हैं यहाँ पर पाँच वोल्टेज वाला भी यहाँ लग चुका है। तो दोस्तों कुछ हद तक यहाँ पर हमारे कनेक्शन हो चुके हैं, ठीक है। अब हमारे कुछ ही कनेक्शन बचे हैं, कौन कौन से बचे हैं हमारे, पाँच वोल्टेज हो गया, मेन वॉल्यूम का हो गया, अब हमारा बेस वॉल्यूम का। अब हमें बेस वॉल्यूम का यहाँ पर वायर कनेक्ट करना है। तो बेस वॉल्यूम के लिए हमारे अभी फ़िलहाल दो वायर है, हमें एक की ज़रूरत और पड़ने वाली है। वो क्यों? क्योंकि एक लेफ्ट होता है, एक हमारा राइट होता है, बीच वाला हमारा होता है ग्राउंड, ठीक है। पर इसमें जो बेस वाला है वो इसमें ग्राउंड व्राउंड इसमें नहीं होता है, आप उसे कैसे भी लगा सकते हैं। तो ग्राउंड जो होता है मेन वॉल्यूम में होता है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर आप देख लीजिए, अगर आपकी उल्टी बेस चलती है तो आप यहाँ पर कनेक्शन उल्टा पलटी कर सकते हैं, यानी कि लेफ़्ट की जगह राइट कर सकते हैं, राइट की जगह लेफ़्ट कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल दो वायर लगे हैं। अब हमें दोस्तों इसमें दो वायर की और ज़रूरत है, जो कि हमारे दोस्तों एक तो बेस के लिए काम आने वाला है, ठीक है, बेस का स्पीकर चलाने के लिए, और एक दूसरा, ठीक है दोस्तों। अभी मैं यहाँ पर आपको दिखा भी देता हूँ, ठीक है। फ़िलहाल यहाँ पर हमारे कनेक्शन हो चुके हैं फाइनल। अब हमें एक वायर लिया है यहाँ पर फ़िलहाल, मैंने जो अभी आपको बताया था लेफ़्ट का और राइट का, तो यहाँ पर हमें इस वायर को भी लगा देना है, ठीक है दोस्तों।
तो यहाँ पर दोस्तों ये वाला भी हमारा लग चुका है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, हमारे तीनों वायर बिल्कुल अच्छे तरह से कनेक्ट हैं, ठीक है। अब हमें दोस्तों जो हमारे बेस की आउटपुट के लिए दो वायर की और ज़रूरत पड़ी। अब कितने वायर हो गए दोस्तों, पहले दस थे, एक हमने एक्स्ट्रा लिया ग्यारह हुए, फिर दो वायर और एक्स्ट्रा लिए, कितने हुए तेरह वायर। तो टोटल तेरह वायर का कनेक्शन यहाँ पर हमारा हो चुका है। तो फिलहाल इससे ज़्यादा यहाँ पर नहीं लगने वाले, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर दोस्तों आउटपुट होती है बेस की आईसी से, ठीक है। बेस की आईसी कैसे पहचानोगे, दो तो हमने वहाँ पर लगा दिए सिंपल दो आईसी के। अब दो आईसी के यहाँ पर दोस्तों आउटपुट आ रहे होंगे, ठीक है, बेस के लिए। तो बेस के वो देख लेनी है, अगर आउटपुट नहीं है तो पीसीबी में ज़रूर आपकी जिक वहाँ पर छपी हुई होगी, ठीक है, आपको वहाँ पर चेक कर लेना है। तो चेक करने के लिए यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आउटपुट है पिन नंबर फोर्थ, यानी कि बीस तीस आईसी हो सकती है या बीस पचास, उससे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि दोनों की पिन आउट सेम होती है। तो फिलहाल दोस्तों यहाँ पर हमें बेस के भी कनेक्शन कर लेने हैं। तो थोड़ा मैं कैमरा उतार के दिखाऊंगा उसके कनेक्शन कैसे करने हैं। फिलहाल यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जो बेस के लिए है आउटपुट, तो यहाँ पर हमने कनेक्शन बिल्कुल सही तरीके से कर दिए, ठीक है। अब दोस्तों थोड़ा सा वायर नाप लेंगे जो स्पीकर तक जा सके, और फिर हम यहाँ पर इसे स्पीकर में वायर को लगा देंगे। थोड़ा फाल इसमें फालतू यहाँ पर वायर यहाँ पर लगा सकते हैं। तो दोस्तों आपको बस क्या चेक करना है, आपको स्पीकर का जो बेस वाला स्पीकर होता है प्लस और माइनस आपको चेक कर लेना है। तो मैंने कैमरा उतारा, आप देख सकते हैं बेस वाला स्पीकर यहाँ पर लगा हुआ है, और फिलहाल यहाँ पर दोस्तों हमें ये वायर लगा देने हैं, ठीक है। अब हमें दोस्तों कैसे यहाँ पर लगाने, जैसे हमने वहाँ पर लगाए थे सिंपल ही ऐसे हमने यहाँ पर बिल्कुल कनेक्शन कर दिए। अब दोस्तों बारी आती है, हमने पीछे की साइड का काम ख़त्म हो चुका है, कनेक्शन ख़त्म पीछे की साइड के। अब हमारे आ जाते हैं फ्रंट पैनल पे। अब फ्रंट पैनल पे हमने क्या क्या लिया था, ब्राउन वाला मैंने बताया था पाँच वोल्ट ग्राउंड है, और जो ब्लैक वाला है वो हमारा पाँच वोल्टेज के लिए। तो सबसे पहले हमें पाँच वोल्टेज का वायर कनेक्ट करना है। सिंपल सा तरीका है, वो मैं आपको यहाँ पर दिखा भी देता हूँ। ये पाँच वोल्टेज के लिए दो जी के है, एक रेड है एक ब्लैक है। तो ब्लैक क्या ली थी हमने, हमने ली थी पाँच वोल्टेज के लिए ब्लैक, और जो ब्राउन लिया था वो हमने लिया था, थोड़ा उल्टा हो चुका है, उससे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इसमें ब्राउन जो है वो हमारा प्लस पॉइंट दे रखा है और जो हमारा ब्लैक है वो माइनस दे रखा है, बस इतने से फ़र्क है, ठीक है। वैसे इसमें रेड दे रखा है, ब्राउन भी नहीं है, सही है, वो सही दे रखा है इसमें। तो फिलहाल दोस्तों हमने ब्राउन की जगह हमने पाँच वोल्टेज यहाँ पर, यानी कि ब्राउन का जो ब्लैक वाला था वो ग्राउंड हो गया, और जो दूसरा था वो हमारा दोस्तों पाँच वोल्टेज का हो गया।
ठीक है, फिलहाल दोस्तों यहाँ पर हमारे कनेक्शन पाँच वोल्टेज के लिए हो चुके हैं, यानी कि कार्ड को चलाने के लिए। अब दोस्तों कार्ड को चलाने के लिए कनेक्शन तो हो गए, अब हमें दोस्तों उसे कंट्रोल भी करना है, यानी कि मंदी और तेज़ आवाज़ भी करनी है बेस में भी और आउटपुट में भी। तो फिलहाल दोस्तों हमने तीन वायर क्या लिए थे, ये हमने तीन वायर लिए थे दोस्तों ऑक्स के इनपुट के लिए। ठीक है, तो इनपुट के लिए कलर कोड क्या लिया था, वाइट, ब्लू और हल्का सा ग्रे कलर। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल दोस्तों सारे वायर को छील लेते हैं यहाँ, क्योंकि टाइम वेस्ट ना हो इस वजह से। तो हल्की सी सोल्डिंग यहाँ पर करके इन पे फिर कनेक्शन करना चालू करते हैं पैनल का। ठीक है, अब इसमें दोस्तों थोड़ा आप समझ सकते हैं कि बेस के और जो हमारा मेन वॉल्यूम है उसमें कनेक्शन कैसे करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ उसमें क्या पहचानने की ज़रूरत होती है। आप सिक्स पिन का आप उसमें डालिए, गूगल होगा आपके फ़ोन में, उसमें डालिए सिक्स पिन की वॉल्यूम यानी कि वॉल्यूम की पिन आउट। तो पिन आउट जब डालोगे तो उसमें सबसे पहले क्या आएगा, इनपुट आएगा। इनपुट के पहले दो पिन जो होगी इनपुट होगी, फिर दो पिन यानी कि फिर पहले दूसरे के बाद तीसरी जो पिन आएगी वो हमारी होगी कौन सी, आउटपुट। ठीक है, फिर जो चौथी और पांचवी आएगी वो हमारी कौन सी होगी, ग्राउंड। फिर जो छठी आएगी वो हमारी होगी आउटपुट। यानी कि इसमें दो आउटपुट होती है, दो इनपुट होती है और दो हमारे ग्राउंड होती है। वही हिसाब है, आप कैसे भी ले लीजिए, उस वाले में भी ऐसी कनेक्शन होते हैं जो दूसरे वाली वॉल्यूम होती है और इस वाले में भी ऐसे कनेक्शन होते हैं। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, हमें पहले अब ये जो कार्ड से हमारी आउटपुट आ रही है, आउटपुट कौन सी आ रही है, ये हमें इनपुट में लगानी है, यानी कि वॉल्यूम के इनपुट में। फिलहाल अभी आप देख लीजिए, मैं आपको यहाँ पर लगा के दिखा देता हूँ। जो हमारी यानी कि जो हमें फ़ोन से देंगे ब्लूटूथ कनेक्ट करके, वो हमारी कार्ड में आएगी। कार्ड के आउटपुट देंगे वॉल्यूम में, और वॉल्यूम से हम देंगे इनपुट भी दे सकते हैं वॉल्यूम से भी, वैसे कार्ड से भी दे सकते हैं जो हमें फ़ोन से लेनी है ऑक्स वाली। तो फिलहाल दोस्तों जो हमें आउटपुट देनी है कार्ड से, वो हमें वॉल्यूम के इनपुट पे देनी है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए मैं कौन कौन से वायर कहाँ पर लगाऊंगा। ठीक है, तीनों वायर है यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिलहाल इधर से ये इनपुट है, ठीक है, यहाँ पर आप देख लीजिए फर्स्ट पिन, और लेफ्ट राइट कैसे भी लगा सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, पहले मैं यहाँ पर इसका ग्राउंड दोनों वायर जो टच कर लेता हूँ। तो ग्राउंड वाला जो वायर है वो हमारे दोस्तों ब्राउन दे रखा है, तो ब्राउन वाला वायर हमने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया, यानी कि ग्राउंड कनेक्ट, एक लेफ्ट राइट। अब हमारे यहाँ पर दोनों बचे हैं, तो दोनों कनेक्शन हो चुके हैं, लेफ्ट और राइट। अब हमारे कौन से बचे दोस्तों, अब हमारे बचे इसमें इनपुट हो गए, आउटपुट बचे। तो फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर वो भी कनेक्शन करके दिखाऊंगा। आउटपुट कौन से दोस्तों, जो बोर्ड से आ रहे हैं।
फ़िलहाल यहाँ पर आप देख लीजिए। तो इनपुट के लिए जो मैंने तीन वायर लिए थे, तीनों वायर ऑक्स के लिए, ठीक है, गिरे। और जो ये हमारा, ये जो हमारा जो होता है वाइट वाला कलर है, तो हमने ये तीनों कलर यहाँ पर हमने लगा दिए ऑक्स के इनपुट के लिए। तो आपसे उससे कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई सा भी वायर कैसे भी ले सकते हैं। फ़िलहाल दोस्तों आपको बस पता होना चाहिए कि कौन सा वायर कहाँ पर लगेगा, और वो मैंने आपको बता दिया है। तो 4.1 hometheatre कोई सा भी आता है, आप ऐसे ही कर सकते हैं रिपेयर, चाहे आपका कॉपी सोनी हो, चाहे आपका जब कॉपी सोनी होते हैं उसमें दोस्तों अलग ही होता है। पाँच जी के दे रखी होगी, एक लेफ्ट राइट हमने एक जगह कर रखा होगा और उसमें तीन अलग जिग दे रखी होगी, एक उसमें से ग्राउंड होगा और दो वैसी होगी वॉल्यूम की आउटपुट के लिए। तो फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर आपको दूसरे बोर्ड की कनेक्शन दिखा रहा हूँ, और जो सोनी वाले रहते हैं वो हमारे दोस्तों अलग रहते हैं, उसमें भी सिंपल ही है वैसे, उसमें भी ऐसे ही कर सकते हैं आप कनेक्शन। तो जो हमारे कोई से भी hometheatre सिंपल होते हैं ऐसी। तो फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ पर आपको ये इसमें दिखाने की कोशिश करूँगा इस वाले के कैसे कनेक्शन करने। तो यहाँ पर आप देख लीजिए, पहले इसकी जिग को यहाँ पर इस वजह से निकालना पड़ा क्योंकि कनेक्शन अच्छे तरीके से नहीं हो पा रहे थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारा लिखा होता है ऑक्स इनपुट, तो जो हमें मोबाइल से देनी होती है। तो मोबाइल से क्या देंगे, कार्ड पे तो देंगे, जो हमें चाहे ब्लूटूथ चलाना चाहे हमें ऑक्स इनपुट चलानी हो, वो हमें कार्ड से चलानी होती है। अगर कार्ड से नहीं चलानी होती तो वॉल्यूम की इनपुट पे आप दोनों वायर लगा दीजिए, लेफ्ट राइट वाला, और फिर फिलहाल और जो ग्राउंड होता है वॉल्यूम का उस पर ग्राउंड लगा दीजिए, तो आपकी ऑक्स वैसे भी चल सकती है। और जैसे मैं अब आपको दिखा रहा हूँ ऐसे भी यहाँ पर आप चला सकते हैं, ठीक है। चाहे आप कार्ड से चला लीजिए, चाहे आप दोस्तों वॉल्यूम पे डायरेक्ट लगा दीजिए, उससे कोई दिक्कत आने वाली नहीं है, ठीक है। फिलहाल यहाँ पर आप देख लीजिए हमें कार्ड से चलानी है तो कार्ड में हमने इनपुट दे दिए। अगर किसी के पास ब्लूटूथ नहीं है तो वो वैसे भी फ़ोन में चला के लगा सकते, ठीक है। तो हमने दोनों तरीके से इसमें कनेक्शन कर दिए, वो कैसे भी चलाए वो कस्टमर की सिरदर्दी है। तो फिलहाल दोस्तों हमने इस पर एक लेफ्ट कनेक्ट किया, दूसरा राइट, और फिलहाल बीच वाला ग्राउंड, ठीक है। तीनों वायर हमने यहाँ पर लगा दिए। जैसे हमने पीछे की बैक साइड था, ऐसे हमने यहाँ पर पैनल की फ्रंट साइड लिया है, ठीक है। आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरह से यहाँ पर कनेक्शन हो चुके हैं। अब दोस्तों हमारे बचे किसके, एक तो वॉल्यूम के बेस वाली और एक मेन वॉल्यूम के। तो हमारे दोस्तों दो कनेक्शन बचे। अब अब दो कनेक्शन कैसे करने वो भी आप देख लीजिए इसी वीडियो में। तो दोनों के कनेक्शन इसमें ही आपको दिखा भी देता हूँ। फ़िलहाल थोड़ी सी इसमें देर लगती है।
ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये तो पाँच वोल्टेज के थे पहले वाले, और इन्हें अच्छे तरह से यहाँ पर पहले सोल्डिंग कर दी है। और अब हमारे बचे कौन से, तीनों जिग जो थी, मैंने क्या बताया था आपको, आउटपुट, तो यानी कि वॉल्यूम के आउटपुट में हमारे यहाँ पर लग जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं हमने लगाया, पहला वायर कनेक्ट किया, और अब हम यहाँ पर ऐसे हमें दूसरे वाला वायर लगाना है, ऐसे तीसरे वाला बीच वाला ग्राउंड। ठीक है दोस्तों, तो तीनों यहाँ पर हमारे वायर यहाँ पर लग चुके हैं। ठीक है, फिलहाल दोस्तों तीनों वायर यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरह से लग चुके हैं। अब हमारे बचे कौन से, ब्लू वाला और एक्स्ट्रा जो लिया था वो बचा होगा। ठीक है, और यहाँ पर दोस्तों दो वायर बचे, यानी कि तीन वायर बचे अभी भी टोटल। तो तीनों वायर को कैसे कनेक्ट करना है, जो हमने बेस के लिए बताया था आपको, बेस के लिए हमारे दोस्तों अलग ही जिग दे रखी थी, हमने उसमें एक वायर एक्स्ट्रा लिया था, तो तीनों वायर हमें बेस पे लगा देने हैं। ठीक है, आप उसे कैसे भी लगा दीजिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमारे उल्टी चलती है तो बस आप ये जो लेफ़्ट वाला वायर है आप राइट वाले पे कर दीजिए, अगर राइट वाला है तो लेफ़्ट पे कर दीजिए, तो आपकी बेस आपकी सीधी चलने लग जाएगी। तो फिलहाल यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने कनेक्शन बिल्कुल अच्छी तरह से आपको दिखा दिए हैं, बिल्कुल ए टू जेड आपको कनेक्शन दिखाए हैं कि कौन सा हमारा ट्रांसफार्मर का होता है, कौन सा हमारा मेन वॉल्यूम का होता है और हमारा बेस वाला होता है। ठीक है, और हमारे पाँच वोल्टेज के लिए। तो सारे जो कनेक्शन है मैंने आपको दिखाए ए टू जेड कैसे कैसे कनेक्शन करने हैं, तो आपने यहाँ पर सीख लिया होगा थोड़ा बहुत। अगर नहीं होता, होता है आप पे कनेक्शन करना नहीं आता है, अगर अब भी सीख के नहीं आता है, यानी कि इसे वीडियो को देख के नहीं आता है कनेक्शन करना, तो आप कमेंट में करके पूछ सकते हैं। ठीक है, और मैंने ईमेल भी दे रखी है, जहाँ पर आप अबाउट पे जाते हैं तो वहाँ पर भी आप ईमेल करके पूछ सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों कुछ इस तरह से हमने कनेक्शन किए फ्रंट पैनल पे और कुछ ऐसे बोर्ड पे किए। ठीक है, जैसे मैंने आपको दिखाई शुरू से। अगर आपको अब समझ में नहीं आ रहे, आप शुरू से देखिए वीडियो, फिर आप चलाइए। अब दोस्तों इसकी बारी है इसकी चलाने की। अब हमें इसे चला के देख लेना है। तो चला के कैसे देखना है वो मैं आपको यहाँ पर इसमें दिखाता हूँ। फिलहाल यहाँ पर आप देख लीजिए थोड़ा पास की साइड से, और मैंने यहाँ पर प्लग लगाया सीरीज में, यहाँ पर बेस चल चुकी है। ठीक है, बेस में आवाज़ आ चुकी है, ब्लूटूथ ऑन, और यहाँ पर हम इसे चलाने की कोशिश करते हैं अब। ठीक है, फिलहाल आप देख लीजिए हमारे सारे कनेक्शन लग चुके हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं बिल्कुल चल चुका है। ठीक है दोस्तों, वॉल्यूम भी अब बिल्कुल अच्छी तरह से वर्क कर रही है, ऐसे आप कनेक्शन कर सकते हैं। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।